नमस्कार, आज मैं Pareeksha pe Charcha के लिए बैठा हूँ यहाँ पर। आज मैं स्टूडेंट्स से बात करूँगा, खास करके जो स्कूल के स्टूडेंट्स हैं, जो अप टू क्लास ट्वेल्थ हैं या उससे छोटे हैं, उनसे मैं बात करना चाहूँगा। और ये मैं जो आज बातें करूँगा, ये हमारे पास जो फर्स्ट हैंड डेटा है या जो हमारा इतने सालों का टीचिंग फील्ड में जो हमारा अनुभव है, जो मैंने जहाँ पर मैं पढ़ाता हूँ, यहाँ पर इंडिया के one of the best talent हमारे स्टूडेंट्स होते हैं और उनमें से जो अच्छे बच्चे होते हैं उनसे बहुत सारे बच्चों से मेरा इंटरेक्शन होता है कि आखिर वो कैसे अच्छे मार्क्स लाते हैं एग्जाम में, 95, 96, 97 लाइक। तो उन बच्चों से जो मुझे फीडबैक मिला या उन्होंने जो अपनी स्ट्रेटजी मुझसे शेयर की या उन्होंने जो उनके आइडियाज़ हैं या जो रूटीन और सिस्टम वो फॉलो करते हैं जो मुझसे उन्होंने शेयर किया, उसके बेस पे मैंने एक जनरलाइज्ड एक स्ट्रेटजी या आइडिया मैंने डेवलप किया है और मुझे लगता है बहुत ही फायदेमंद होगा बच्चों के लिए, बहुत ही वो यूज़फुल होने वाला है जो कि स्कूल में पढ़ते हैं, जो कि स्टूडेंट्स हैं। तो सबसे पहले मैं बोलना चाहूँगा कि जैसे आपको कल स्कूल जाना है तो आज आप जो टॉपिक्स या सिलेबस कल पढ़ाया जाना है डिफरेंट सब्जेक्ट्स में, उसको कम से कम एक बार आप पढ़ लीजिए। और अगर नहीं काफ़ी टाइम है आपके पास, बहुत टाइम नहीं है, तो कम से कम हल्का फुल्का एक रीडिंग ले लीजिए, थोड़ा आइडिया डेवलप कर लीजिए क्या पढ़ाया जाना है। उससे जब आप कल स्कूल में क्लास में बैठे होंगे और टीचर्स को जो फेस करेंगे तो उस समय आपको जो बहुत कॉन्फिडेंट होंगे और उसके बारे में एक बेसिक आइडिया होगा, आप इग्नोरेंट नहीं होंगे, आपको उन चीज़ों के बारे में आ, कुछ हद तक आइडिया होगा जो कि आपको आ, समझने में और आपको आ, मतलब बड़ा मदद करेगा और उससे आपको कॉन्फिडेंट रहेंगे और क्लास में और बच्चों की तुलना में आप आगे रहेंगे। तो ये बहुत ज़रूरी है कि जो कल पढ़ाया जाना है उसकी एक रीडिंग आज करके आप जाइए कल। दूसरा है, जब आप क्लास में जाइए तो क्लास में आपको बहुत ज़रूरी है कि आप पूरी तरीके से अटेंटिव हों, फोकस्ड हों, और उसके लिए ज़रूरी है कि आप टाइम टेबल जब चेंज करके ले जाइए स्कूल में तो उसमें आपकी सारी बुक, सारे नोटबुक, सारे स्टडी मटेरियल्स, सारी जो बिलोंगिंग ज़रूरी है क्लास के लिए वो आपको साथ में लेके जानी है, ताकि क्लास में आप दूसरों पे आप डिपेंडेंसी नहीं होनी चाहिए, आप इंडिपेंडेंट हो, उससे आपका कॉन्फिडेंस लेवल ऊपर होगा और उससे आप जो है फ्लेक्सिबल होंगे और फ्री होके आप अपनी पढ़ाई कर पाएँगे। क्लास में जब टीचर्स आते हैं तो सारे सब्जेक्ट टीचर्स अलग अलग पीरियड में जब आएँगे तो उनमें उनमें आपको बहुत ज़रूरी है कि आप अच्छे से फोकस्ड होइए, अच्छे से अटेंटिव होइए। जो भी पढ़ाया जा रहा है वो आपके थॉट प्रोसेस में चलना चाहिए और आपको लेफ्ट राइट क्या चल रहा है उससे मतलब नहीं होना चाहिए। आपको बहुत जितना फोकस्ड होंगे, जितना चीज़ों को आप ग्रेस्प कर पाएँगे, वो बहुत ज़रूरी है आपके लिए। कहीं कोई डाउट है, कहीं कोई चीज़ आपको क्लियर नहीं हो रही है, क्लैरिटी नहीं है, तो उसको आप अपने टीचर से ज़रूर क्लियर करिए।
और या फिर अगर आप चाहें तो आपके कुछ अच्छे क्लासमेट्स हो सकते हैं जो कि उस टॉपिक्स पर उनकी अच्छी अंडरस्टैंडिंग होगी, उनसे भी आप हेल्प ले सकते हैं, या फिर नहीं तो बेटर यह है कि आप अपने टीचर्स से उन टॉपिक्स को क्लैरिफाई करिए। डाउट्स लेके आगे नहीं जाना है, क्योंकि अगर डाउट्स रहेगा आपके मन में तो आने वाले टाइम में फिर अगर आपका प्रीवियस नॉलेज जो है वो रिस्ट्रिक्टेड होगा, अगर वो हैंडीकैप्ड होगा, तो आगे उसी के ऊपर जो बिल्डअप होता है, फिर आपके वो डाउट्स जो है आने वाले जो और टॉपिक्स होंगे या जो और डिफिकल्ट चैप्टर्स होंगे वो समझने में आपके लिए मुश्किल पैदा करेंगे। तो बेटर ये है कि अपने आप डाउट्स को क्लियर करते रहिए। अगला है स्टेप कि आप जब क्लास से वापस घर आइए तो शाम तक अपना जो है जो भी होमवर्क है, जो भी असाइनमेंट है, उसको टाइमली ज़रूर पूरा करिए। और उसके बाद जो आज आपको क्लास में पढ़ाया गया है उसको शाम को जब आप वापस आइए तो उसको ज़रूर रिवाइज करिए और लर्न करिए। तो एक बार तो आप क्लास में अटेंटिव रहे, फोकस्ड रहे, दूसरा शाम को जब आए तो आपने उसको अच्छे से रिवाइज किया और लर्न किया। फिर अगला बनता है कि अगले दिन, अगले दिन मॉर्निंग टाइम में, आफ्टरनून या इवनिंग में जब भी आपको टाइम लगे तो आज जो भी क्लास में पढ़ाया गया है उसको अगले दिन आपको एक बार फिर से रिवाइज करना और फिर से आपको उसको जो है ज़्यादा आपको और उससे बेहतर कोशिश करना है कि उसको ग्रैस्प करना है, उसको लर्न करना है। तो कहने का मतलब कि अगला रिवीजन आप अगले दिन जो है फिर से आप लगाएँगे। इसके बाद फिर अगले पंद्रह दिनों में आपको कम से कम एक रिवीजन फिर लगाना है उन सारी चीज़ों का, फिर से आपको रिवाइज और लर्न करना है। और फिर उसके बाद जो है जब एग्जाम आपका आता है तो उसके ठीक पहले आपको रिवाइज करना है और आप देखेंगे वो सारी चीज़ें आपके माइंड में फटाफट फटाफट वो जो है फ्रेश होती जा रही हैं, रिफ्रेश होती जा रही हैं, बिना एफर्ट के एफर्टलेसली वो सारी चीज़ें आपके माइंड में आ रही हैं और फटाफट आपका कॉन्फिडेंस लेवल और आपकी उस पर पकड़ बहुत ही मजबूत होती जा रही है। फिर जब आप एग्जाम में जाइए तो मान लो कि कल आपका एग्जाम है या मान लीजिए आज आपका एग्जाम है, तो मॉर्निंग में अगर मान लो कि आप सुबह पाँच बजे उठते हैं और आपका स्कूल आपके घर से आधे किलो आधे घंटे की डिस्टेंस पे है, तो आप जो है सुबह मान लो चालीस मिनट आपको लगता है कि आप फ्रेश होते हैं, ब्रश करते हैं, ब्रेकफास्ट लेते हैं, तैयार होते हैं, फिर भी आपके पास लगभग डेढ़ घंटे का टाइम होगा। उस डेढ़ घंटे के टाइम में आपको फिर से एक रिवीजन लगाना है अच्छे से और फिर उसके बाद आपको स्कूल जाना है पॉजिटिव माइंड के साथ में। क्लास में जब आप पहुंचिए एग्जाम एग्जाम हॉल में आपको पेपर्स जब मिलेंगे तो पेपर्स को आप शुरू के आठ दस मिनट बारह मिनट तक आपको सिर्फ you have to go through और उसमें आपको देखना, अगर कोई क्वेश्चन नहीं समझ आ रहा है तो उसको आपको दो तीन बार रीड कर लेना, उससे उसका सेंट्रल आइडिया या उसका जो सही आंसर वो आपके माइंड में क्लियर पिक्चर के साथ आ जाएगा। एग्जाम आप दीजिए अच्छे से पॉजिटिव माइंड के साथ में और उसके बाद एग्जाम कोशिश करिए कि कम से कम आठ से दस मिनट पहले आप खत्म करिए टाइम से, ताकि एक रिवीजन या एक बार फिर से you could go through your final answer that you have written your answer book, and uh, this will help you immensely to find out faults or something if are they are missing, then those points should be able to identify. और फिर जो एक्सपर्ट्स कहते हैं कि लास्ट का जो आपका रिवीजन होता है आंसर लिखने के बाद लास्ट का जो पाँच मिनट चार मिनट आप रिवाइज करते हैं या आप देखते हैं कहाँ गलतियां हुई है, उससे आपके दो से पाँच परसेंट मार्क्स और बढ़ जाते हैं। फिर एग्ज़ाम देने के बाद जब घर आइए तो उस पेपर को देखिए उसमें आपसे कहाँ मिस्टेक्स हुई हैं, कहाँ पर गलतियाँ हुई हैं, और उससे क्या होगा कि अगला पेपर आप जो देंगे तो उसमें आपको फिर वो गलतियाँ आपसे नहीं होंगी और उन चीज़ों पे आप इम्प्रूव करेंगे। तो ये हमने आपसे आज एक सिंपल स्ट्रेटजी आपसे डिस्कस की। इसके अलावा जब भी आप रिवाइज करिए या क्लास में टीचर्स डिस्कस कर रहे हैं तो पेन आपके हाथ में होनी चाहिए, नोटबुक आपके हाथ में होना चाहिए, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसको नोट करते रहना है। और इससे क्या होता है कि एक धीरे धीरे करके असेंबल होके बहुत सारा मैटर आपके हाथ में होगा और ये आपको बाद में जो है जब कभी आप रिवाइज करेंगे तो उसमें बहुत हेल्पफुल होता है। तो ये बहुत ही सिंपल स्ट्रेटजी है जो मैंने डिस्कस किया, आप सब भी इसको अपना सकते हैं। और मैं श्योर हूँ, जैसे आ, मैंने शुरू में कहा कि ये मैंने जो फीडबैक या जो बच्चों ने मुझसे स्ट्रेटजी शेयर की और ज़्यादातर उनमें से बहुत ही हाई स्किल्ड बच्चे थे, हाई स्किल्ड बच्चे थे, तो इसलिए बहुत ही आपके लिए यूजफुल होने वाली है। और दूसरी चीज़ मैं कहना चाहूँगा कि क्लास में अपनी जो कंपनी अच्छे बच्चों से रखिए, क्योंकि जैसे कि अगर आप अच्छे बच्चों से कंपनी रखेंगे तो उनसे आपको सीखने को मिलेगा। अगर गंदे बच्चों या बुरे बच्चों या कम अच्छे बच्चों से आप रखेंगे तो उनसे आपको कुछ पॉजिटिव चीज़ें मिल सकती हैं लाख, लेकिन आपको उनसे सिर्फ नेगेटिव चीज़ें मिलेंगी, कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो कंपनी हमेशा अच्छी रखिए और थोड़ा फोकस्ड रहिए, अटेंटिव रहिए और अपने टारगेट को लेके आप क्लियर रहिए। इससे आपका जो एकेडमिक फ्यूचर है वो बहुत ही ब्राइट होने वाला है और जब एकेडमिक फ्यूचर आपकी ब्राइट होगा तो इसके बाद फिर आपका ओवरऑल जो फ्यूचर है वो भी ब्राइट होने वाला।